हेलो गाइज आज मैं आपको बताऊंगा टाइपस ओफ हुका कोल्स के बारे में लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और बैल आइकन को दबा दें ताकि हमारी हर लेटेस वीडियो आप तक पहुंसती रहे तो सबसे पहले मैं बात करूँगा हमील मैजिक कोल की छोटी चिलम के लिए काफी बैस है ये कोल इसे बर्ण करके देखते हैं ट्राइ करते हैं अपनी चिलम पे रखके क्विक मैजिक कोल है कहीं भी यूज़ कर सकते हैं नैनो साइज है और अच्छे लेवल का स्मोक निकल जाता है इस कोल से नेक्स आता है हमारा अलशान प्रेमियम पोलो चारकोल ये भी इंस्टेंट बर्ण हो जाता है और काफी नैच्छरल कोल है एक पैकेट में दस रिंग कोल मिलती है आपको तो इसे भी ट्राइ कर लेते हैं काफी अच्छा डेन स्मोक निकलता है इस कोल से भी इसका एश कॉंटेंट काफी कम है आपकी चिलम के अंदर काफी कम पार्टिकल्स जाएंगे कोल के आपको मिलेगे एक अच्छे लेवल का स्मोक आपके हुक्के से मैजिक कोल में ही अगर थोड़े बड़े साइस की बात करें तो यह रही हमारी मैक्सपिक अल्शान प्रीमियम पोलो चार्कॉल आप इसे किसी भी तरह के हुक्के में और किसी भी चिलम में इसली यूज़ कर सकते हैं सलफर फ्री कोल है बिल्कुल नैच्रल कोल है और इतना डेंज स्मोक निकालेगा आपके हुक्के से तो इसे भी मैं एक बार ही ट्राइ करके दिखाता हूँ आपको आप खुद देख सकते हैं कितना डेंस अमांट में स्मोक निकल रहा है इस कोल से काफी कंसिस्टन चलती है इसकी हीट प्रॉपर्ली एंड इवनली डिस्ट्रिब्यूट करती है हीट पूरी चिलम में नेक्स है हमारे स्मोकर कोल जिसे ब्रिक कोल भी कहते हैं और ये है शीशा 360 का कोकोनेट कोल जो की टोटली केमिकल फ्री सलफर फ्री कोल है किसी भी तोरह का केमिकल यूज नहीं किया गया है इसमें काफी नाचुरल कोल है इंडोनेशिया के कोकोनेट ट्री से बना हुआ कोल है तो मैं इन दोनों कोल को स्मोक सिशा 360 के कोकोनट कोल को मैं अपने कोल्ण بर्णर पर बर्न करके आपको दिखाता हूँ आपको इस कोकोनटश कोल की खास बात बतादू है आप अपने हूकर सेशन के टाइम आपके फ्लेवर में किसी थरह का कोल का टेस्ट नहीं आयेुआ कोल में आप फटावर्ट जल जाता है लेकिन उसकी स्मेल थोड़ी आपके फ्लेवर तक पहुंच जाती है जिससे आपको फ्लेवर का पूरी तरह से टेस्ट नहीं आपाता अपने हुक का शेशन के टाइम जैसा कि आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में मैंने स्मोकर कोल रखी हुई है और राइट पर ये दो रखे हुए हैं शीशा 360 के कोकोनेट कोल तो मैं पहले स्मोकर कोल को ट्राइ कर लेता हूँ जल्ट आपके सामने है और अब मैं ट्राइ कर रहा हुँ शीशा 360 का कोकोनेट कोल 2.5% है इसका एश कॉंटेंट मतलब आपके कोल का 2.5% से भी लेस अमाउंट में उसके पार्टिकल्स आपके फ्लेवर तक पहुँचेंगे बागी सारा अगा सारा आपका हीट में कनवर्ट हो जाता है जो कि आपके फ्लेवर को काफी देर तक हेल्प करता है बेस्ट के लिए तो आप देख सकते हैं कितना डेंस अमाउंट में स्मोक निकल रहा है शीशा 360 के कोकोनेट कोल से वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें